पुलवामा आतंकी हमले को अभी एक महीना भी नहीं हुआ है और जम्मू कश्मीर के 150 से ज्यादा युवा देश की रक्षा के लिए सेना में भर्ती हो गए हैं। कश्मीर के निडर युवा जाति, धर्म और इलाके की बेड़ियाँ तोड़ते हुए जम्मू कश्मीर Light Infantry में भर्ती हो चुके हैं। श्रीनगर में शनिवार को एक सौ बावन नए रंगरूटों की passing out parade का आयोजन किया गया। पुलवामा के रहने वाले इशफाक रसूल ने परेड के बाद अपने पिता को गले लगाकर उनकी दुआएँ ली। सुरक्षा बलों में भर्ती होने वाले कश्मीरी युवाओं और उनके परिवारों को हमेशा खतरा रहता है, क्योंकि आतंकी गुट नहीं चाहते कि यहाँ के युवा सेना में भर्ती होकर मुख्य धारा का रास्ता चुने। रसूल बताते हैं कि हमेशा से JKLI में भर्ती होना चाहते थे और आज उनका सपना पूरा हो गया। रसूल के भाई शब्बीर कहते हैं कि वो पुलवामा में रहते हैं और उन्हें कोई खतरा महसूस नहीं होता। रसूल का पूरा परिवार इस passing out parade में हिस्सा लेने श्रीनगर आया था। उनके पिता गुलाम रसूल ने बताया कि हाँ, खतरा जरूर और चिंता की बात है, लेकिन इसकी फिक्र सरकार को करनी होगी कैसे यहाँ अमन और शांति का माहौल बनाया जाए। घाटी के एक अन्य युवा इशफाक हुसैन दक्षिण कश्मीर के कुलगाम जिले से आते हैं, जो कि आतंकियों का गढ़ कहा जाता है। बावजूद इसके हुसैन को पुलवामा के बाद इलाके में कोई तनाव नहीं नजर आता। अपने अन्य साथियों के साथ बातचीत में हुसैन ने कहा कि जवानों के जोश सातवें आसमान पर है। उन्होंने कहा कि पहले वो यहाँ एक अभ्यर्थी थे, लेकिन अब सिपाही भर्ती होकर देश सेवा के लिए तैयार हैं। सेना की 15वीं कोर के general officer commanding lieutenant general KJS Dhillon ने जवानों के अभिभावकों से अपील की है कि वो अपने बच्चों को आतंकी संगठनों में शामिल होने से रोकें। उन्होंने कहा, तहे दिल से मैं व्यक्तिगत तौर पर कश्मीर की सभी माओं से आग्रह करता हूं कि वे अपने बच्चों को आतंकी बनने से रोकें और गुमराह हो चुके बच्चों को वापस लाएं। मैं आपको उनकी सुरक्षा, संरक्षा और मुख्यधारा में उनको 100% शामिल किए जाने की गारंटी देता हूं। इस passing out parade में करीब 600 अभिभावक और जवानों के रिश्तेदारों ने हिस्सा लिया। इसके अलावा सेना के कई अधिकारी और प्रशासनिक अधिकारी भी इस समारोह में शामिल हुए। Light Infantry का ध्येय वाक्य बलिदानम वीर लक्ष्यम है, जिसका मतलब है कि बलिदान वीरों का मकसद है। Light Infantry के ही नजीर अहमद वानी ने देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था और उन्हें मरणोपरांत अशोक चक्र से सम्मानित किया गया था। सेना के जवान औरंगजेब भी Light Infantry से थे, जिनकी आतंकियों ने हत्या कर दी थी। इसके बाद साल 2018 में उन्हें शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया था। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.